सुप्रीम कोर्ट की ओर से दिल्ली में पटाकों की सेल पर रोक लगाये जाने के फैसले की बहुत सी लोगों ने निंदा की है आर्थिक नुकसान की चलते कारोबारे इस फैसले से काफी ज़्यादा नाराज हुए है वही तमाम दक्षिर पंथी लोगों का कहना है कि या फैसला हिंदू बिरूधी है और कई लोगों ने यहां तक कहा है कि या ऐसा ही है जैसे मुगल दिवाले पर पटाके बैंड कर देते थे लेकिन आई ये जानते हैं कि आखिर इसका इतिहास क्या है तो चलिए दोस्तों वीना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं इतिहास बताता है कि भारत में पटाके जलाने की परथा इसलामिक सामराज्यों के दोरान शुरू हुई थी आपको बता दे कि चीन में नवई सदी में बारूत की खोज हुई थी लेकिन इससे पहले पटाके बनाने का काम एक अरसे बास शुरू हो पाया था चेन में अपने हमलों को अंजाम देने के लिए मंगोल लड़ाकों ने बारूत का इस्तिमाल किया था मध्यकालिन इतियासकर फरिस्ता की पुस्तक तारीख फरिस्ता के मताबिक मार्च 1258 इस्पी में मंगोल शाशक हुलागु खा के स्वागत में पठाके जलाए गए थे इस मौके पर दिल्ली में सुल्तार नसीरुदिन महमूत के दर्बार में तकरीबन तीन हजार पैकेट पठाके जलाए गए थे और इस पुस्तक का अंग्रेजी में अनवात करने वाले इस्ट इंडिया कंपनी के लेटिनेंट करनल जॉड बिंक्स ने आतिस बाजी का आर्थ उन हत्यारों से लगाया जिसमें मसाले जला करती थी ऐसे हत्यारों को मौक्मद बिन कासिम और महमूद गजनी जैसे हमलावरों ने इस्तेमाल किया था हलाकि भारत में बारूद के इस्तेमाल पर गहरा अध्यन करने वाले इक्तिदार आलम खान ने कहा है कि या बारूद का असली इस्तेमाल ही था एक सदी के बाद सुल्तार फिरोजशा तुगलक के शाशनकाल में दिल्ले में पठाके जलाई गए थी तारीखे फिरोजशाही में इस बात का खास तोर पर जिक्र है कि कैसे सबे बारात के दोरान पठाके छोड़े गए थी और पंदरवी सदी के सुरुवात में चीनी व्यापारियों के जरिये बारूद दक्षडभात में पहुंचा था अब अगर दिवाली की बात करें तो अबुल्फजल ले आइने अकबरी में लिखा है अकबर ने कहा था कि अगनी और परकाश की पूजा करना धार्मिक करता भी है और इसे नजर अंदाज करने वाले लोग एक तरह से सर्वसक्तिमान इस्वर को नकारते हैं फिर आकिर यादावा कितना सच है कि औरंग जेब ने दिवाली के पठाकों पर बैन लगा दिया था औरंग जेब की ओड से पठाकों पर बैन लगाए जाने का कोई कारण नजर नहीं आता औरंग जेब के दक्कन में मौझूद युद्ध केंप में 1693 इस्पी में होली मनाई गई थी यही नहीं औरंग जेब की बेटी जेबुन निसा की पेंटिक भी मिलती है जिसमें वह सत्तरवी सदी के आंत में सबे बारात के मौगे पर पठाके छोड़ती दिखती है मुगल काल में दिवाली को जश्नी चिरागा के नाम से जाना जाता था मुगल काल में विबिन ने हिंदू और मुस्लिम तेहवार खुब उस्सा और बिने किसी वेदभाव के मनाय जाते थे अनेक हिंदू तेहवार जैसे दिवाली, शिवरात्री, दसहरा और राम नौमी को मुगलों ने राजकिय माननता दी थी खास तोर से दिवाली पर एक अलग ही रोनक होती थी तो दोस्तों आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताईए और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगाओ तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें मिलते हैं अगले किसी सांधार वीडियो में जैहिंदू